Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं What is Metafiction. Metafiction किसको कहते हैं? Metafiction मिलकर बना है दो पार्ट्स से। दो पार्ट्स हैं इसके, मेटा एंड फिक्शन। ये जो प्रीफिक्स है मेटा, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है about, about fiction. Metafiction means about fiction. तो इसको अगर हम डिफाइन करें तो metafiction is a self conscious literary style in which the narrator और characters are aware that they are part of a work of fiction. क्या मतलब? मतलब ये कि एक ऐसा वर्क जिसमें नरेटर और कैरेक्टर्स दोनों को पता होता है कि वो एक इमेजिनेटिव वर्क का हिस्सा है। आसान वर्ड्स में हम इसको ये कहेंगे that metafiction is a work that thinks and even talks about itself. It is self conscious. कि ऐसा वर्क जो अपने बारे में ही बात कर रहा हो। नहीं समझ आई? फॉर एग्जाम्पल, आप कोई स्टोरी पढ़ रहे हैं, उसके अंदर ये बताया जा रहा है कि स्टोरीज़ को लिखा कैसे जाता है, वो है Metafiction. आप कोई बुक पढ़ रहे हैं, उसमें ऑथर आपको मुखातिब करते हुए कोई बात करता है, रीडर को या ऑडियंस को मुखातिब करते हुए कोई बात करता है, तो क्या है? Metafiction. मतलब ऐसा वर्क जिसके अंदर फिक्शन के बारे में ही बात की जा रही हो। नहीं समझ आई? फॉर एग्जाम्पल, आप कोई वर्क पढ़ रहे हैं, उसमें ऑथर आपको बता रहा है, कोई कोई भी डायलॉग ऐसा बोल रहा है जिसमें वो रीडर कह रहा है या ऑडियंस कह रहा है, वो Metafiction है। मतलब ये कि उसको पता है कि वो एक फिक्शन का हिस्सा है। या कोई कैरेक्टर रीडर को या ऑडियंस को मुखातिब करते हुए कोई बात कर देता है तो वो Metafiction है। या आपको मुखातिब करते हुए नरेटर ये कहता है कि ये स्टोरीज़ कैसे लिखी जाती हैं, आपको बता रहा है, वो Metafiction है। Fiction about fiction, it is metafiction. Fiction किसको कहते हैं? अब फिक्शन लिखने का असल मकसद क्या होता है? फिक्शन लिखने का मकसद ये होता है कि कोई ऐसी स्टोरी क्रिएट करना जिसको पढ़कर रीडर उसमें खो जाए। मतलब स्टोरी ऐसी क्रिएट की जाए जिसको पढ़े रीडर और ऐसा उसको लगे कि वो कोई रियलिटी बेस्ड स्टोरी पढ़ रहा है और उसमें खो जाए, अपने आप को रिलेट करने लगे उसके साथ। Metafiction उससे ऑपोजिट है। Metafiction के अंदर राइटर रीडर को बार बार बताता है कि वो एक इमेजिनेटिव वर्क को पढ़ रहा है ताकि वो उसका हिस्सा बनने की कोशिश ना करे। ये डिफरेंस है फिक्शन और Metafiction में। Metafiction एक ऐसा वर्क है जो कि इमेजिनेटिव वर्ड से रीडर को उसको बताता है कि वो इसके अंदर खोने की कोशिश ना करे।
वो रीडर को बता रहा होता है कि वो एक फिक्शन पढ़ रहा है, एक इमेजिनेटिव वर्क को पढ़ रहा है, ताकि वो उसका हिस्सा ना बने। ये है metafiction, fiction about fiction. Metafiction term को फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करवाया American novelist William H Gass ने। विलियम एच गैस ने 1970 में एक बुक लिखी fiction and figures of life, जिसके अंदर उन्होंने इस टर्म को इंट्रोड्यूस करवाया फर्स्ट टाइम 1970 के अंदर। इसमें उन्होंने डिस्कस किया कि किस तरह से रीडर एक वर्क को पढ़ते हुए ये भूल जाता है that it is a constructed one, कि जो वो वर्क पढ़ रहा है उसको कंस्ट्रक्ट किया गया है, इमेजिनेटिव है, वो रियलिटी बेस्ड नहीं है। इसलिए उस वर्क के अंदर नरेटर या कैरेक्टर्स रीडर को याद करवाते हैं कि वो एक इमेजिनेटिव वर्क को पढ़ रहा है, उसके अंदर खोने की कोशिश ना करे, उसको रियलिटी ना समझे, बल्कि इमेजिनेटिव है वो। तो इसको 1970 में फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करवाया था। ये एक्चुअल में पोस्ट मॉडर्न एज में इंट्रोड्यूस हुआ था, मतलब पोस्ट मॉडर्न एज के अंदर इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था, जब जो राइटर्स हैं वो मेनली रियलिटी से हट कर अपने वर्क्स लिखते थे। मतलब वो ये ऐसी एज थी जिसमें क्वेश्चनिंग रेज, क्वेश्चन रेज हो रहे थे रियलिटी और माइंड दोनों के दरमियान, कि लोग ये समझ रहे थे कि रियलिटी कुछ भी नहीं है, सब कुछ हमारा माइंड, हमारी कॉन्शियसनेस है। तो वो रियलिटी से हट कर अपने वर्क्स को लिख, लिखते थे और वो वर्क्स की माइंड और कॉन्शियसनेस बेस्ड होते थे। तो ये पोस्ट मॉडर्न एज की पैदावार है जिसमें रीडर को बताया जा रहा है कि वो रियलिटी को और इमेजिनेटिव वर्क को आपस में मिलाने की कोशिश ना करें, कि वो जो वर्क पढ़ रहे हैं, जो बुक पढ़ रहे हैं, वो इमेजिनेटिव है, कंस्ट्रक्टेड है, उसका और रियलिटी का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है, इसलिए ताल्लुक बनाने की कोशिश भी ना की जाए। अब है हमारे पास Purpose of Metafiction, कि Metafiction को लिखने का मकसद क्या होता है। Number 1, to show the dual reality of the novel's fictional world and the real world, कि जो भी वर्क है, चाहे वो नॉवल है या कोई और वर्क है, उसकी ड्यूअल रियलिटी को दिखाना कि एक रियलिटी है जो रीडर एक्चुअल में एक्सपीरियंस कर रहा है और एक रियलिटी है जो वो पढ़ रहा है, फिक्शनल रियलिटी। तो दो वर्ड्स हैं, एक फिक्शनल वर्ड है और एक रियल वर्ड है, तो दोनों को अलहदा अलहदा दिखाना। Number 2, to parody conventions in literature genres, कि जो लिटरेरी जॉनराज हैं उनके ऊपर बात करना, उनके ऊपर कमेंट्स करना। Number 3, to thwart reader expectations, कि रीडर की जो एक्सपेक्टेशंस हैं उनको नाकाम करना, उसको बताना कि एक इमेजिनेटिव वर्क को पढ़ते हुए कोई एक्सपेक्टेशंस ना रखे, वो रियलिटी बेस्ड किसी चीज़ को नहीं पढ़ रहा, एक इमेजिनेटिव वर्क को पढ़ रहा है। देन टू अनवेल ट्रूथ्स, कि किसी भी सच्चाई के ऊपर से पर्दा हटाने के लिए भी लिखा जा सकता है। Then to explore different facets of the human condition, इंसान की जो कंडीशन है उसके डिफरेंट पहलू भी बता सकता है। तो ये डिफरेंट पर्पसेस हैं Metafiction को लिखने के, लेकिन माइंड में ये रखना है कि Metafiction जो है वो इमेजिनेटिव वर्क है जिसके अंदर ऑडियंस और रीडर को मुखातिब किया जाता है या फिक्शन से रिलेटेड होता है। वो फिक्शन पे बात, बात की जा सकती है, कमेंट्री की जा सकती है। ये है Metafiction. अब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, Metafiction की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? Number one, no boundary between reader and writer, कि रीडर और राइटर दोनों के दरमियान कोई बाउंड्री नहीं होती। राइटर जो है वो रीडर को मुखातिब करके अपना वर्क लिख रहा होता है और उसको मुखातिब करता है, चाहे किसी कैरेक्टर के डायलॉग के थ्रू या चाहे खुद से। नंबर टू, सेल्फ कॉन्शियसनेस, कि जो ऑथर है वो अपने प्रोसेस के ऊपर ही बात कर रहा होता है कि उसने किस प्रोसेस से इस वर्क को लिखा और फिर रीडर की अटेंशन हासिल कर रहा होता है अपने वर्क के through. Then unconventional and experimental, कि दूसरे कन्वेंशन से जो जितने भी बाकी जो वर्क्स हैं उनके ट्रेडिशंस हैं उनके ह-, उनसे हटकर है Metafiction और एक्सपेरिमेंटल है। मतलब ये कि डिफरेंट नैरेटिव टेक्निक्स को यूज़ करते हुए ऐसे वर्क्स को क्रिएट किया जाता है, मेटाफिक्शनल वर्क्स को। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं Metafiction की। नेक्स्ट है हमारे पास Examples of Metafiction, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है, जिससे आपको समझ आएगा कि Metafiction क्या है। फर्स्ट एग्जाम्पल है Metafiction की the Canterbury Tales by Geoffrey Chaucer. Chaucer ने अपने इस वर्क के अंदर डिफरेंट पिलग्रिम्स की स्टोरीज़ को बताया है, स्टोरीज़ को इंट्रोड्यूस करवाया है वन बाय वन, लेकिन जो नरेटर है वो रीडर को या ऑडियंस को मुखातिब करके उन स्टोरीज़ पर कमेंट्स करता है और लास्ट में भी अगर आप उसको पढ़ेंगे तो वो रीडर को या ऑडियंस को अपोलोजाइज़ कर रहा है कि उसने किसी बात पर अगर उन्हें परेशान किया या कोई बात गलत की तो। तो वो वर्क हम देखते हैं कि वो एक मेटाफिक्शनल वर्क है जिसके अंदर एक तो डिफरेंट स्टोरीज़ को बताया जा रहा है और रीडर को और ऑडियंस को डायरेक्ट मुखातिब करके बताया जा रहा है। उसके बाद सेकंड एग्जाम्पल है Jane Eyre, Jane Eyre by Charlotte Bronte. उसके अंदर हम देखते हैं कि जेन एयर जो मेन कैरेक्टर है उसको पता है कि वो एक फिक्शनल वर्क का पार्ट है, कि वो एक नॉवल का पार्ट है, कोई रियल लाइफ पर्सन नहीं है। और वो उसके अंदर बा-, कहती भी है एक जगह पर, रीडर I am married, मतलब वो रीडर को मुखातिब करके उसको बात करती है कि मैंने शादी कर ली है।
तो हम यहाँ पर इन एग्जाम्पल्स के थ्रू ये देख रहे हैं कि नरेटर या कैरेक्टर या ऑथर रीडर को या ऑडियंस को मुखातिब करके अपने वर्क्स पर या कमेंट्री करते हैं या कोई डायलॉग बोल देते हैं। ये है मेटाफिक्शनल वर्क्स, जिसके अंदर या तो कोई स्टोरी बयान की जा रही है, स्टोरी विद इन अ स्टोरी हम इसको कह लेंगे, किसी दूसरे नॉवल के ऊपर कमेंट्री की जा सकती है, लेकिन रीडर और ऑडियंस को मुखातिब करके किया जा रहा होगा ये सब कुछ। रीडर और ऑडियंस को बताया जा रहा होगा कि वो एक फिक्शनल वर्क का हिस्सा है, एक इमेजिनेटिव वर्क का हिस्सा जिसे कंस्ट्रक्ट किया गया है, लिखा गया है, रियलिटी बेस्ड नहीं है वो। ये है Metafiction. तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।